फ़िल्म या चलचित्र। 19वीं सदी के अंत में अठारह में पेरिस नगर में लूमिये बंधुओं ने पहली बार एक चलचित्र तैयार करके प्रदर्शित किया था। उन दिनों फ़िल्मों में केवल दृश्य देखे जा सकते थे, आवाज़ नहीं सुन सकते थे। इस कारण वार्तालाप चित्र पर टाइप द्वारा दिखाया जाता था। यह माध्यम इतना प्रभावी और लोकप्रिय हुआ कि दुनिया के अनेक देशों में फ़िल्में व उन्हें दर्शाने के लिए थिएटर बनने लगे। भारत की पहली फ़िल्म दादा साहब फाल्के ने 1913 में बनाई, जिसका नाम राजा हरिश्चंद्र था। फ़िल्म बनाने में अत्यधिक खर्चा होता था और वह लोकप्रिय होकर मुनाफा देगी कि नहीं, यह निश्चित नहीं था। इस कारण फ़िल्मों के निर्माण में भी बड़े पूंजीपतियों का महत्व बढ़ने लगा, जो पैसे लगाते थे और यह सुनिश्चित करते थे कि उनमें खास तरह के सामाजिक और राजनैतिक विचारों का प्रसार हो। यही नहीं, फ़िल्म उत्पादनों व जीवन शैलियों के विज्ञापन का माध्यम भी बनी। अधिक पूंजी लगने के कारण फ़िल्मों का निर्माण गिने चुने केंद्रों में होने लगा, जैसे भारत में बम्बई और मद्रास, वर्तमान मुंबई और चेन्नई, ब्रिटेन तथा अमेरिका में और समय के साथ पूरी दुनिया में दिखाई जाने वाली अधिकांश फ़िल्में अमेरिका के हॉलीवुड में बनने लगी। इससे संस्कृति का अत्यधिक केंद्रीकरण और सांस्कृतिक साम्राज्यवाद का खतरा उत्पन्न हो गया। इन फ़िल्मों को अपने दौर के प्रतिबिंब की तरह भी देखा जा सकता है। द्वितीय विश्व युद्ध के समय हॉलीवुड में देशभक्ति से भरे और अपने राष्ट्र को बेहतर दिखाने वाली फ़िल्मों का निर्माण हुआ। इस युद्ध के बाद पहली बार रंगभेद, यहूदी विरोध जैसे सामाजिक मुद्दों पर आधारित फ़िल्में बनने लगी। शीत युद्ध के दौरान बनी फ़िल्मों में भी यह प्रवृत्ति देखी जाती है। इन फ़िल्मों में पात्रों के माध्यम से राष्ट्रों व समुदायों के बीच संबंधों के पूर्वाग्रह को उभारा जाता है। अधिकांशतः शीत युद्ध की पृष्ठभूमि में बनने वाली जेम्स बॉन्ड श्रृंखला की फ़िल्मों में नस्लीय पूर्वाग्रह व अंतर्राष्ट्रीय तनाव को आसानी से देखा जा सकता है। भारत में भी विभिन्न दौर में बनी फ़िल्मों में उस दौर के सामाजिक और राजनैतिक जीवन का असर देखा जा सकता है। फ़िल्मों के आने से पहले लोगों का मनोरंजन कैसे होता था? फ़िल्म और उन साधनों के बीच आप किस तरह के अंतर और समानता देख सकते हैं?